तो बहुत बहुत स्वागत है इस स्पेशल वीडियो में जितने भी हमारे स्पेशली ACC एस्पिरेंट हैं बैक टू बैक एग्जाम, जैसे कि आपने पहला जनवरी शेड्यूल अपना डन किया, ACC 131 एंट्री ऑब्वियसली आपने डन कर ली और एसएसबी डेट्स आपने सेलेक्ट भी कर ली है और क्रमशः डिफरेंट डिफरेंट डेट्स पे आप एसएसबी के लिए जा रहे हैं इस समय। ACC 132 जिसका आप 20 जुलाई को एग्जाम देने जा रहे हैं और एग्जैक्टली मैं जानता हूँ आप बेहतर करेंगे, अच्छा करेंगे। बहुत सारे कैंडिडेट पूरे देश के हैं जो ACC एस्पिरेंट, वो MKC लर्निंग ऐप से जुड़े हुए हैं, जो ऑनलाइन स्पेशल ACC बैच की preparation हमारे साथ करते हैं, रिटर्न के लिए भी और एसएसबी के लिए भी, और बेस्ट रिजल्ट्स हम हमेशा से क्रिएट करते हैं स्पेशली ACC एंट्री के लिए। आज का जो टेक्निकल डिस्कशन है वो यही है कि ACC एंट्री जो हमारे एस्पिरेंट हैं, ऑब्वियसली आप में एक ऊर्जा है, आप में एक जज्बा है, क्योंकि आप फिर से पढ़ाई करके रिटर्न क्वालिफाई करते हैं, देन आप एसएसबी के लिए जाते हैं, तो अपने आप में एक बड़ी बात है। बट इन सब के बीच अहम यह है कि पार्टिसिपेशन काफ़ी अच्छी संख्या में है, बट वैकेंसीज कम है और एसएसबी कहीं ना कहीं एक बड़ा मार्का है जहां आपके लिए आपके परफॉर्मेंस को बेहतर प्रूव करना होता है। चैलेंजेस भी सामने हैं बिकॉज आप एक नॉन कमीशन लाइफ को जी रहे होते हैं, दैट मीन एक सोल्जर का जीवन आपके लाइफ का हिस्सा बन चुका होता है और आपसे एक्सपेक्टेशन उन ओ एल क्यूज़ की की जाती हैं ऑफिसर लाइक क्वालिटीज़ की। तो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में, निजी ज़िंदगी में इतने टाइट वर्किंग शेड्यूल में अगर आप में जज्बा है ऑब्वियसली कमीशन होने का और ACC के थ्रू आर्म फोर्सेस में ऑफिसर बनने का, तो मुझे लगता है कि किस तरह की रूटीन, किस तरह का पैटर्न और किस तरह का एटीट्यूड आपको कैरी करना चाहिए जिससे आप एसएसबी में बेहतर परफॉर्म कर सकें as a soldier ACC entry के माध्यम से। तो आज इन्हीं सारे पहलुओं के टेक्निकलिटी को डिस्कस करने के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं group captain Pandey sir. Sir बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you very much sir, thank you.
And sir question is very genuine because मुझे लगता है कि हर सोल्जर एंट्री जो भी कैंडिडेट हैं एग्जैक्टली वो आर्मी के थ्रू हैं, नेवी के थ्रू हैं या फिर एयरफोर्स के थ्रू हैं।
जी।
दो साल जॉब कर लेते हैं सर, एक ट्रेनिंग तो हो ही जाती है सर, ट्रेनिंग के बाद फिर जो है जॉब भी हो जाती है बिकॉज अब तो ट्रेनिंग शेड्यूल कम कर दिया गया है तो जॉब भी ज़्यादा हो रही है।
जी। जी।
पहले सर थोड़ा प्लस पॉइंट था स्पेशली जो एयरफोर्स कैंडिडेट होते थे, तो अर्लियर क्या था सर कि ट्रेनिंग ही 28 मंथ की हो जाती थी, ऑन डेट ऑफ एनरोलमेंट के 24 महीने बाद एग्जैक्टली एलिजिबल हो जाते थे।
जी।
तो कभी भी मतलब ये कैंडिडेट जॉब पे गए ही नहीं, उससे पहले ही ACC एंट्री में अप्लाई की और आपका भास्कर जो ऑल इंडिया रैंक बच्चा रहा है, आप एग्जाम्पल उसका दे सकते हैं यहाँ पे सर, तो वो ड्यूटी पे गया ही नहीं एग्जैक्टली, और उसके बाद वो एसएसबी में अपीयर हुआ रिटर्न क्वालिफाई करके।
जी। एग्जैक्टली। हाँ, वो यस। हम्म।
नेवी में भी सर ये प्लस पॉइंट था। हाँ, आर्मी वाले थोड़ा सा ट्रेनिंग ड्यूरेशन की कम थी तो उन्हें जॉब में जाने के बाद एग्जैक्टली ACC एंट्री के लिए मौका मिलता था।
जी। हम्म।
आज ट्रेनिंग कम हुई है सर, तो जॉब इनकी बढ़ी है सर, तो कहीं ना कहीं जो इनकी लाइफ स्टाइल है, जो इनका पैटर्न ऑफ थिंकिंग है, कहीं ना कहीं से ट्रेनिंग और इनकी वर्किंग दोनों भी इनके पर्सनैलिटी में आ रही हैं।
जी। हम्म। हम्म,
तो कहीं ना कहीं ये चैलेंज तो बढ़ जाता है सर कि जो इनका थिंकिंग है, जो कॉन्सेप्ट है, वो इस तरह का होता जा रहा है।
हम्म।
तो मैं आज यही जानना चाहता हूँ सर कि कैसे इस तरह की रूटीन इस वर्किंग कल्चर में, चाहे वो एयरफोर्स में है, आर्मी में है, नेवी में, क्या ये मेंटेन करें जिससे सर ये वो वेलक्यूज इनके अंदर बनी रहे।
सो देखिए, एक बहुत ही अच्छी एंट्री है ये ACC और मैं ये सोचता हूँ कि इसमें जितने candidates आते हैं, जब जब हमने इंटरव्यू किया है आर्मी नेवी एयरफोर्स जहाँ पर भी सर्विस पर्सन आए हैं तीनों सर्विसेज के, सो सबसे बड़ी बात ये होती है कि उस बंदे में ये मोटिवेशन बचा है, although being a part of the best armed forces the world, वो फिर भी बनना चाहता है ऑफिसर।
जी। Right.
ये एक बहुत बड़ा मोटिवेशन रहता है और उस मोटिवेशन उसको अचीव करने के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है, बहुत बड़ा चैलेंज है।
Right. Right.
सबसे पहले उसको अपना माइंडसेट चेंज करना पड़ेगा। जो माइंडसेट जो आपने इतना मुझे बताया अभी, जो ट्रेनिंग होती है, उनको जॉब हर चीज़ मिलती है, उसको उस शेड्यूल में, उस शेड्यूल में और जो जो बातें वो सीख रहा है उसको इम्बाइब करना ही करना है।
Ji. Exactly.
At the same time he has to start thinking little higher and the higher platform like a officer.
Exactly, like officers.
अभी तक जो भी उसको माहौल मिल रहा है उस पर वो ऑफिसर बहुत कम देखता है ट्रेनिंग में।
Right.
वो उसके हवलदार होंगे, सूबेदार होंगे, सूबेदार मेजर, वो लोग देखता है।
Right sir. जी।
तो वो जब ऑफिसर के बारे में जब जानेगा, जब ऑफिसर को उस बारे में सोचेगा कि मैं अगर इस सिचुएशन में हूँ तो एक ऑफिसर क्या करेगा, उसको अपने अंदर थोड़ी थोड़ी ओएलक्यू डेवलप करनी चाहिए।
कैसे रिएक्ट करें?
अब कैसे डेवलप करेगा?
राइट।
अपना माइंडसेट चेंज करे पहली बात। दूसरी बात ये कि थोड़ा सा अपना जो हर रहन सहन है उसको चेंज करे सर।
जी। राइट।
अब आप मान लीजिए अपने दोस्तों के साथ हैं, वॉक कर रहे हैं, बिलेट्स में हैं, कुछ भी है, खा रहे हैं, कुछ भी है, try to develop such etiquettes, such thing which tell about your personality.
Right.
Interview officer से देखिए, इंटरव्यू जब हम लेते थे हम लोग, बड़ा बोरिंग सा बैच होता है जब ACC का बैच होता है सब, बिकॉज हमारे फौजी जवान हैं, एक ही तरह से पढ़ के आते हैं।
हाँ, एग्जैक्टली, एक ही तरह।
अच्छा, लेकिन वो उनका ऑल्दो हमें अच्छा लगना चाहिए, लेकिन सोचते हैं एक ही तरह के जवाब देते हैं वो लोग, खूब प्रैक्टिस करते हैं। जब वो जवान अंदर आता है इंटरव्यू के लिए सब आता है, तो जब वो बैठता है, उसके उसके अंदर आने में, उसकी चाल में, बैठने में और बोलने में अगर हम पाँच मिनट के अंदर वी कैन मेक आउट कि इस बंदे में क्या ये बंदा सूटेबल है कि एक साल के बाद मेरे बगल में खड़े होकर के ऑफिसर्स मेस में ग्लास लेके चीयर्स करने का।
राइट, राइट।
मैं ये देखता हूँ सर, वो चीज अगर ये लोग समझें, अपना माइंडसेट चेंज करें कि एक ऑफिसर क्या करता है, एक जवान क्या करता है, एक लीडर में एक फॉलोअर में क्या फर्क है सर।
जितने मेरे फौजी भाई हैं उनका एक अक्सर एक्सक्यूज़ भी आता है कि सर वर्किंग आवर्स टाइट हैं, शेड्यूल बहुत टाइट है।
बहुत टाइट शेड्यूल
टू बी ऑनेस्ट कहीं ना कहीं थोड़ा प्रेशर भी है सर, क्योंकि वर्किंग कल्चर है, शॉर्टेज है सर, प्रेशर तो है ही, फैमिली है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं।
जी, एग्जैक्टली।
एग्जैक्टली इन सब के बीच जब हम बात करते हैं कि उस एटिकेट एंड उस एलिगेंस को ये मेंटेन करें, तो सर इनके लिए थोड़ा वो चैलेंजिंग है, बट इस पर एक्सक्यूज़ नहीं दिया जा सकता है, इनको मेंटेन करना ही होगा अगर कुछ बेहतर होना है तो।
हम्म। हम्म। जी, करना ही होगा, करना ही होगा सर। देखिए इसमें आ, आपको पहले इन सब सबको फोकस रहना है, अपना गोल को ध्यान रखना है कि आज मेरे यहाँ अगर स्ट्राइप लगी हुई है तो मेरे को यहाँ स्टार्स चाहिए, और मुझको अगर स्टार्स चाहिए यहाँ पर तो मेरे को एक तरह घोड़े की तरह होना है।
स्टार्स चाहिए।
एक फोकस हूँ, एक गोल है मेरा। अगर मैं अपने फैमिली के साथ हूँ, <laughs> उनसे बात कर रहा हूँ, मैं अंग्रेजी में क्यों ना बात कर लूँ?
एग्जैक्टली।
मैं अपने बच्चे मेरे इंग्लिश मीडियम पढ़ रहे हैं, उनसे इंग्लिश बात क्यों ना कर लूँ मैं?
और मुझे लगता है यही इंस्पिरेशन है जो प्रेरणा आप अपनी आने वाली जनरेशन को भी दे रहे हैं।
एग्जैक्टली। अब मैंने अगर बात करना शुरू कर दिया तो उससे क्या होगा, मेरे को एक कम्युनिकेशन स्किल मेरा अच्छा हो जाएगा।
हम्म। हम्म,
इनकी मेन प्रॉब्लम आती है कम्युनिकेशन स्किल की, ये लोग ठीक से इंग्लिश बोल नहीं पाते हैं।
राइट।
अब जब बोल नहीं पाते, कल को आप ऑफिसर बनोगे, an officer expect to speak in English, so how do you improve that?
exactly.
फिर अवेयरनेस, आपका सर शेड्यूल बहुत टाइट है, आई अंडरस्टैंड, मैं समझता हूँ कि आपका जो शेड्यूल है बहुत टाइट है, लेकिन क्या आपको आधा पौना घंटा नहीं मिलता अखबार देखने का?
रिस्पॉन्सिबिलिटी। हम्म, बिल्कुल सही बात है।
आप टीवी देखते हैं, क्या आपको मौका नहीं मिलता कि आप इंग्लिश न्यूज़ चैनल लगा के देख लीजिए कि दुनिया में क्या हो रहा है?
एग्जैक्टली। एग्जैक्टली।
अवेयरनेस इंप्रूव कर लीजिए, न्यूज़पेपर पढ़ लीजिए, कम्युनिकेशन स्किल इंप्रूव कर लीजिए and start thinking like an officer.
जी। एग्जैक्टली। Exactly.
बाकी स्टेमिना आपके अंदर है, डिटर्मिनेशन आपके अंदर है, मोटिवेशन आपके अंदर है, और जी फौजी हैं आप।
हाँ, मिशन है, आप आप ऑलरेडी फौजी हैं। <laughs> बस ऑफिसर लाइक थिंकिंग अपने अंदर लानी है थोड़ी सी।
यस एग्जैक्टली सर
तो दो चीज़ें बहुत अहम हुई सर इनके लिए, कम्युनिकेशन आपने गाइड किया और एक जनरल अवेयरनेस पार्ट, और उसके लिए न्यूज़पेपर अपने आप में एक बेस्ट वे है।
जी, बहुत अच्छा है।
अच्छा सर, कितना इंपॉर्टेंट इनके लिए गाइडेंस भी है, बिकॉज जैसे कि अभी आपको मैं बताऊं तो जब ये शॉर्ट लिस्टिंग इनकी होती है, फिर ये यंग लीडरशिप कोर्स के लिए एल के लिए भी चुने जाते हैं सर, फिर उसमें से जो है टॉप 500 जो कैंडिडेट होते हैं उनका फिर चुनाव होता है, उसमें से 100 बच्चों को ओटीए भेजा जाता है सर।
हम्म, जी
वहाँ पे भी ये जाके काफ़ी समय गुजारते हैं, छः महीने के आसपास उनकी पूरी ट्रेनिंग होती है, ऑफिस ट्रेनिंग अकेडमी पूरा ऑफिसर्स के साथ आप रहते हैं, ट्रेनिंग लेते हैं, तो भी एक बड़ी पॉजिटिविटी इनके अंदर आती है।
जी
हाँ, बट उसको भी अचीव करने का एक प्रोसेस है, हाँ, उसमें आपको एग्जाम को क्रैक करना पड़ता है तभी आप वो कर पाते हैं।
जी
बट इन सब के अलावा बाकी candidates हैं वो बड़े डिमोटिवेट हो जाते हैं कि यार वो एलसी वाले तो चले गए, तो टीओ के आ रहे हैं भाई, फिर एसएसबी जाएंगे तो बढ़िया ही करेंगे क्योंकि वहाँ से होके ही आ रहे हैं।
हम्म,
क्या इस चीज़ का भी फ़र्क पड़ता है सर, जो एलसी कोर्स कैंडिडेट हैं हमारे और जो नॉर्मल ACC कैंडिडेट है, क्योंकि एसएसबी में तो जाना दोनों को ही है सर, क्या सिलेक्शन में इन दोनों का भी कुछ फ़र्क पड़ता है सर?
जी।
क्या सिलेक्शन रेशियो में चेंजेस कुछ आते हैं इस चीज़ को लेकर?
सर इनको एक फॉर्म दिया जाता है, पीआईक्यू के साथ एक फॉर्म दिया है जो बाकी candidates को दिया जाता है।
हम्म, हम्म। जी।
उस फॉर्म पे ये लोग भरते हैं उन्होंने क्या क्या कोर्सेज किए हैं।
हम्म। एग्जैक्टली।
अब वो फॉर्म सर इंटरव्यू ऑफिसर के पास भी आता है, साइकोलॉजिस्ट के पास भी आता है।
हम्म, हम्म। जी बिल्कुल, सबके पास
ऑब्वियसली सर देखिए, अगर किया है उसने तो अच्छा तो थोड़ा सा लगेगा, थोड़ा सा तो रहेगा फायदा, लेकिन थोड़ा दिखाई देता है और सर वो दिख दर्शाता है, बिकॉज आपका इंटरेक्शन ऑफिसर्स लेवल पे ज़्यादा है as compare to those who not done LC.
एक्स्ट्रा अचीव किया है, एग्जैक्टली, इससे वो एक्टिव दिखाई देता है। हम्म। हम्म, हम्म। Not
तो ये थोड़ा सा फर्क रहता है, लेकिन इससे आप डिमोटिवेट ना हो, डिमोटिवेट ना हो।
ना हो।
सबसे बड़ी बात, अहम बात यह है सर कि कोई कहीं जाए, आप MKC चले आइए, आप यहाँ चले आइए, आपको सारे कोर्सेज की जरूरत नहीं पड़ेगी।
हम्म। हम्म, हम्म। Right sir. हम्म।
हम आपको ऐसी चीज़ें सिखा देंगे यहाँ से कि आपको कोई चीज़ों की कमी नहीं पाएंगे आप।
जी। अच्छा, इनका एक डर और भी रहता है सर, जैसे अभी क्या है कि छुट्टी नहीं मिलती है सर, अभी छुट्टी का बड़ा शॉर्टेज हो गया, पहले वाला ज़माना फ़ौज का थोड़ा सा डिफरेंट हुआ है ना, जॉब इज़ टफ नाउ।
हम्म, छुट्टी की प्रॉब्लम, बिल्कुल सर, I agree.
तो क्या ये ऑनलाइन भी सर गाइडेंस लेके उस तरह की चीज़ें अपने अंदर डेवलप कर सकते हैं सर? जैसे कि MKC लर्निंग ऐप से जुड़े हैं ऑनलाइन कोर्सेज के लिए और बहुत सारे कैंडिडेट जुड़े भी हैं, आप ऑनलाइन जब क्लासेस लेने जाते हैं सर तो आप देखेंगे बहुत सारे कैंडिडेट हैं जो पूरे भारत से आ, हमारे ऑनलाइन बैच का भी हिस्सा है एसएसबी का।
हाँ सर। जी। बहुत सारे कहना। इन इनफैक्ट जब मैं यहाँ ऑनलाइन क्लास लेता हूँ चार से पाँच बजे तो मुझे फिफ्टी परसेंट जो है वो सब सर्विस एंट्री वाले हो वो सर्विस एंट्री वाले होते हैं और बड़ा अच्छा लगता है।
हम्म। हम्म जी। हम्म। सर्विस एंट्री वाले मुझे हाँ क्योंकि वही दिक्कत है उनमें। जी जी।
देखिए छुट्टी का तो प्रॉब्लम है और सर छुट्टी जब मिलती भी है तो आप चाहेंगे अपने इतने काम होते हैं किसी गांव में जाना है किसी कुछ फैमिली मतलब साल हो गए मिले आपको परिवार से वो करना होता है तो आप प्रेफरेंस देते हैं उसको और इसको प्रेफरेंस लेकिन मैं एक समझता हूँ कि ऐसी मारा मारी भी नहीं है कि उनको एक महीने दो महीने साल में छुट्टी ना मिले ऐसी मारा मारी भी नहीं है।
सही बात है। फैमिली है। मिले हो गया। हम्म। हम्म ना मिले सही बात है। थ्री मंथ तो है ही इनके पास सर। हम्म हम्म।
है तो उनको है और आप ये कर सकते हैं एसएसबी मान लीजिए आपका आप सोचते हैं सितंबर अक्टूबर अक्टूबर नवंबर जनरली इनका आता है ढेर आते तो अगर तब है आप जब भी छुट्टी लें लेट से आप एक महीने छुट्टी ले रहे हैं आप आप कम से कम फिफ्टीन डेज बिताएं ऑफलाइन कोचिंग में बिताइए।
हाँ डेट शुरू हो जाती है। हम्म हम्म। ठीक है। राइट राइट।
और उससे पहले आप जब आप देखिए घर में हैं आपको पता है ऑनलाइन ज्वाइन कर सकते हैं आप आप ऑनलाइन ज्वाइन करते रहिए लेकिन ऑनलाइन से आपको फीडबैक मिलता रहेगा और जब आप ऑफलाइन के लिए आएंगे तो exactly you will know where you are.
हम्म। राइट। हम्म। एग्जैक्टली। और वो रियल सिचुएशन आप फेस करेंगे और आप कॉन्फिडेंट खुद को फील कर पाएंगे।
तो सर इसको प्लानिंग करनी पड़ेगी <laughs> मतलब आपका मोटिवेशन आपका क्या एम है आपको ऑफिसर बनना है ठीक है कितना टाइम मेरे पास है अब मेरा एग्जाम है मैंने पास किया उसके मेरे कॉल कब आएगी इतने महीने मेरे पास है first I will join online उसके बाद I join offline then go for SSB.
प्लानिंग करने पड़े। हम्म। और सर ऑनलाइन क्लासेस में इनका डेली हम कम्युनिकेशन क्लासेस भी रखते हैं सर, एसएसबी स्पेशल सेशन है सर, और जनरल अवेयरनेस का भी स्पेशल सेशन रखते हैं सर।
हाँ फैंटास्टिक और क्या चाहिए किसी को
मतलब थ्री आवर्स इनको ऑनलाइन क्लासेस में भी हम कवर करते हैं सर।
जो मेन वीकनेसेस आप कवर कर रहे हैं जो अवेयरनेस जो कम्युनिटी जो मेन वीकनेस कवर कर रहे हैं आप बहुत
हम्म, एग्जैक्टली। हम्म, वो भी कवर कवर कर रहे हैं और अच्छे से कवर करते हैं उस पार्ट को हम। बहुत अच्छा लगा सर एंड मुझे लगता है ACC जितने भी candidates हैं वो इन बातों से रिलेट कर भी पा रहे होंगे। और मुझे लगता है कि अगर किसी चीज़ को पाने का जज्बा आपके अंदर है, ऑब्वियसली आप फौजी हैं, आप में वो सर ने कहा कि वो डिटर्मिनेशन, स्टैमिना और मुझे स्ट्रेंथ को लेके क्वेश्चन मार्क नहीं है, बस थोड़ा सा माइंडसेट और मेंटल स्ट्रेंथ को स्ट्रॉन्ग करना होगा और वो ऑफिसर्स बनने के लिए मुझे लगता है ज़रूरी है।
कोई क्वेश्चन मार्क एग्जैक्ट
तो ट्रेनिंग में बिल्कुल जुड़िए, ऑनलाइन भी जुड़िए, बट ऑफलाइन का ज़रूर हिस्सा बनिए अगर आप श्योर शॉट रिकमेंडेशन की ओर बढ़ना चाहते हैं। और MKC में बिल्कुल आपको वो गाइडेंस, वो फीडबैक, वो असेसमेंट, वो एनालिसिस मिलेगा, वो कम्युनिकेशन, वो जनरल अवेयरनेस स्पेशल सेशन मिलेंगे जो आपको मदद करेंगे आपके श्योर शॉट रिकमेंडेशन के लिए। Thank you so much sir. फौजी भाइयों को बहुत अच्छा गाइडेंस से मिला होगा और टाइम टू टाइम हम S C O special, P C S L special हम सब पे बात करेंगे, क्योंकि सर माइंडसेट थोड़ा अलग अलग है।
बिल्कुल सर जी
ACC entry different mindset, S C O entry different mindset, P C S L age का फ़र्क है सर।
और एज फर्क है वो सर
और मैं सबसे इंटरेक्ट करता हूँ तो मैं बहुत सारी चीज़ें टेक्निकली भी देखता हूँ कि इनमें क्या थॉट प्रोसेस है, आ, उनका जज्बा अलग दिखता है, इनमें थोड़ा सा डिफरेंट दिखता है, उनमें कुछ अलग ही दिखता है ओवरऑल।
जी करेक्ट।
तो उन सारे पहलुओं पे हम बात जरूर करेंगे और कैरी ऑन करेंगे। Thank you so much, wish you good luck. जय हिंद, जय भारत। जय।